आपके नाम का पहला अक्षर खोल देगा आपकी पोल। हाँ बिल्कुल आप सही समझ रहे हो दोस्तों। आपके नाम का पहला अक्षर आपकी सारी पोल खोल कर रख देगा कि आपका नेचर कैसा है, आप कैसे इंसान हो। तो आज सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Story Motivational kahani में। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। किसी को जानने समझने के लिए एक मुलाकात जरूरी होती है। हम किसी से बिना मिले उसके व्यक्तित्व का पता नहीं लगा सकते। ये तो किसी भी व्यक्ति का एक सामाजिक और सामान्य पहलू हुआ, लेकिन ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भी एक विधा है जिसे जानकर किसी के भी व्यक्तित्व को समझा जा सकता है। ऐसी ही एक विधा है व्यक्ति के पहले अक्षर को जानकर उसके व्यक्तित्व का पता लगाना। नंबर एक, ए। अगर किसी भी व्यक्ति का पहला अक्षर ए से शुरू होता है तो इस अक्षर के लोग काफी मेहनती और धैर्यवान होते हैं। ये आकर्षक व्यक्तित्व के धनी होते हैं और इन्हें ऐसे ही लोग पसंद आते हैं। इन्हें खुद की किसी भी परिस्थिति में ढालने की गजब की क्षमता होती है। इन्हें यूनिक चीजें ही पसंद आती है। ये खुद भी भीड़ से अलग ही दिखना चाहते हैं। ये अपने करियर और काम को अंजाम देने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं और अपना लक्ष्य पाकर रहते हैं। रोमांस से ये थोड़ी दूरी बनाए रहते हैं। ये लोग प्यार और करीबी रिश्तों को अहमियत देते हैं। ऐसे नाम वाले लोग हिम्मती भी काफी होते हैं। अगर इनकी कमियों की बात की जाए तो ये लोग स्वभाव से गुस्सैल होते हैं। अब हम बात करेंगे नंबर दो यानी बी, जिनका नाम बी अक्षर से शुरू होता है, वे अपनी जिंदगी में नए नए रास्ते तलाशने में यकीन रखते हैं। अपने लक्ष्य चुनकर उस पर आगे बढ़ा इन्हें अच्छा नहीं लगता। बी अक्षर वाले लोग जरा संकोची स्वभाव के होते हैं, काफी सेंसिटिव नेचर के होते हैं। ये जल्दी किसी से नहीं घुलते मिलते। इनके जीवन के कई ऐसे राज होते हैं जो इनके करीबी को भी नहीं पता होता। ये ज्यादा दोस्त नहीं बनाते, लेकिन जिन्हें बनाते हैं उनके साथ सच्चे होते हैं।
रोमांस के मामले में ये थोड़े खुले होते हैं। प्यार का इजहार ये कर लेते हैं। प्यार को लेकर ये धोखा भी खूब खाते हैं। इन्हें खुद पर कंट्रोल रखना आता है। खूबसूरत चीजों के ये दीवाने होते हैं। अब बात करते हैं नंबर तीन, यानी सीसी नाम के लोगों को हर क्षेत्र में खूब सफलता मिलती है। इनका चेहरा काफी आकर्षक होता है और दूसरा की काम के मामले में भी भाग्य इनके साथ हमेशा रहता है। इन्हें आगे बढ़े से कोई रोक नहीं सकता है। अच्छी सूरत तो भगवान देते ही हैं, इन्हें अच्छे दिखने में ये खुद भी कभी कोई कसर नहीं छोड़ते। सी नाम वाले दूसरों के दुख दर्द के साथ साथ चलते हैं। खुशी में ये शरीक हो या न हो, लेकिन किसी के गम में आगे बढ़कर ये उनकी मदद करते हैं। सी नाम वालों के लिए प्यार के महत्व की बात करें तो ये जिन्हें पसंद करते हैं उनके बेहद करीब हो जाते हैं। यदि इन्हें अपने हिसाब के कोई न मिले तो मस्त होकर अकेले भी रह लेते हैं। वैसे स्वभाव से ये काफी भावुक होते हैं। अब बात करते हैं नंबर चार, यानी डीडी नाम वाले लोगों को हर मामले में अपार सफलता हाथ लगती है। कभी भाग्य साथ न भी दे तो उन्हें विचलित नहीं होना चाहिए, क्योंकि उनकी जिंदगी में आगे चलकर सारी खुशियां लिखी होती हैं। लोगों की बात पर ध्यान न देकर अपने मन की करना ही इन्हें भाता है। जो ठान लेते हैं ये उसे करके ही मानते हैं। इन्हें सुंदर या आकर्षक दिखने के लिए बनने संवरने की जरूरत नहीं होती। ये लोग बॉर्न स्मार्ट होते हैं। किसी की मदद करने में ये कभी पीछे नहीं रहते। यहाँ तक ये भी नहीं देखते कि जिनकी मदद के लिए उन्होंने अपना हाथ आगे बढ़ाया है वह उनके दुश्मन की लिस्ट में है या दोस्त की लिस्ट में। डी नाम के लोग प्यार को लेकर काफी जिद्दी होते हैं। जो इन्हें पसंद हो उन्हें पाने के लिए या फिर उनसे रिश्ता निभाने में कोई कसर नहीं छोड़ते। रिश्ते निभाने के मामले में ये बहुत विश्वासी होते हैं। दोस्तों, आज मैंने ए से लेकर डी तक के अक्षरों का नाम बताया है, बाकी के नाम कल के वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।